मंत्री जी ने अपने जबाम में बताया ओक्सफोर्ड युनिवस्टी के रिपोर्ट के अनुसार 81 देशों में सूशल मीडिया के मैधम से हालिया रुजानों और साज़निक रायव को हिराफेरी करने के लिए यूज किया गया भारत के निर्वाचन आयोग ने भी 2019 के आम चुनाओं में सूशल मीडिया के दुरुपयोग को रोकने के लिए केमेटिका गठन किया ताकि चुनाओं में उसका दुरुपर्चार जो हू रहा था उसके उपर एक्शन लिया जासके मैं मानिये सभापती जी आपके माध्यम से मंतरी जी से पूछना चाहता हूँ सरकार ने जूटी सोशल मीडिया को रोकने के लिए क्या-क्या कानून बनाये हैं और क्या-क्या कानून बनने की प्रकरिया में हैं समेधन शील प्रश्ण है और मैं आपसे क्रिपा पूर्वक अनमत्री जाओंगा मैं थोड़ा सा इलैबरेट देने का आउसर दें क्योंकि इसके माध्यम से मुझे एक संदेश भी देना है सर हम सोशल मीडिया का बहुत सम्मान करते हैं सोशल मीडिया ने आम लोग को इंपावर किया है डिजिटल इंडिया प्रोग्राम में सोशल मीडिया का भी बहुत बड़ी भूमिका है हम आलोचना के भी अधिकार का सम्मान करते हैं प्रधान मंत्री से लेकर सरकार तक क्या आलोचना कर सकते हैं क्योंकि इस सम्मिधान का अंग है लेकिन सोशल मीडिया का दुरुपयोग अगर हिंसा, फेक नियूल, वैमनस से बढ़ाने के लिए किया जाएगा तो कारवाई होगी, यह हम बहुत पिनम्ता से कहना चाहते हैं तर दूसरी बात, हम भारत के चुनाओ की प्रक्रिया को बहुत ही आदर से लेते हैं और चुनाओ आयोग ने बहुत ही बढ़िया काम किया है अगर सोशल मीडिया का दुरुपयोग करके कोई चुनाओ को भरस्टा चार्ज से प्रभावित करने की कोशिश करेगा तो सक्त कारवाई की जाएगी, यह भी हम कहना चाहते है और उसमें चुनाओ आयोग के साथ साथ सरकारे भी काम करेंगी जहां तक आप फेक न्यूस का सवाल है सर्थ, मित्रवर प्रकाश जी यहां बैठे हुएं सर्थ एक फेक न्यूस को बस्ट करने का हमने प्लैटफॉर्म बनाया हुआ है और जो फेक न्यूस डालते हैं तुरत उसका करेक्शन भी यहीं आ जाता है तो आज इस सदन के पटल से चाहे वो ट्विटर हो चाहे वो फेस्बुक हो चाहे वो लिंक्डिन हो या कोई हो या वाट्सेप हो मैं विनमता से आगरा करूंगा भारत में आप काम करिए आपके करोणों फालोवर हैं हम उसका सम्मान करते हैं पैसे भी कमाईए लेकिन भारत के समविधान को आपको पालन करना होगा भारत के कानून को आपको पालन करना होगा यहां कहना चाहते है राइट, सुसी जी, सेकंड सेप्रिमेंटरी, जनाम, स्वीडन के वीडम इस्चूट की साल दो हजार बीस की डेमोक्रेसी रिपोर्ट में कहा गया है, कि नरेंद्र मोधी सरकार में मीडिया, नागरिक समाज और विपक्स के लिए काम होते जगे कारण, भारत एक रोग्संतर क कौन सी रिपोर्ट एए है? स्वीडन के वीडमें स्वीडन का वीडन का वह क्या समंद है? हम को क्या समंद है? Quoting some reports from somewhere, please. These are all political. वो अपना ओर देके, the countries which are commenting about the internal affairs of India, they should look inward and then talk about things. Please, don't dengerise such you. सर मेरा मेरा कॉश्चन है इसमें पडोसी देशों के दुवारा जो जूटी परचार किया जा रहा है उसको रोकने के लिए भी भारत सरकार ने क्या कदम उठाए हैं और जो जूटे खबर सोशल मीडिया के माध्यम से देश्ट के अंदर फैलाया जा रहे हैं उस पे कितने मुक मैं आज एक सवाल कहना चाहता हूं सर आपने बहुत अच्छा टिपणी की सर ऐसा क्या है सर कि मुंबई वाशिंटन के कैपिटल हिल पर जब रैंसेकिंग होती है पुलिस को करवाई करना पड़ता है तो कुछ ये माइक्रो ब्लॉइंग कंपनिया उसके साथ खड़ी हो जा ने हम भारत के समविधान में फिटम आप स्पीच है लेकिन नाइंटीन टू में ये भी लिखा हुआ है इस सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन विकाद सौरेंट इंटेडरी ओफ इंडिया क्या मजाख है कि आप नरेंद्र मोडी मैसेकर ऑफ प्रिसान हैस्ट सोशल मीडिया और मीडिया में एक महत्वपूर्ण फर्क ये है कि सोशल मीडिया में हमें अपनी जो बात कहनी है उसकी पूरी स्वाधिनता होती है मगर जब खुद को प्लैटफॉर्म कहने वाले सोशल मीडिया संस्थान जब मैंने क्या कहना कहना या नहीं कहना इस पर नि पीरता पूर्वक सोचेगी क्योंकि इस विशह में इलेक्ट्रोनिक्स और टेली कमुनिकेशन के साउसदिय स्थाई समीतिय ने भी रेकमेंडेशन की हुवी है मैं इतना ही कह दूंगा कि मितवर प्रकाश जावड़ेकर और हम दोनों सर पूरे इस गाइड़ान को रिविजिट कर रहे हैं अज़िस फाइनल हमलों का मनतव बन जाएगा तो हम इस पर बताएंगे और उसकी इप्रदी सब्सक्राइब में भी रखेंगे एक बात जो मानिसरस ने कही है सर वो बहुत ही महत्पून बात है कि आप जब एक प्लैटफॉर्म बनते हैं तो आप अपना एक स्वैम का कानून बनाते हैं कि उसी से हम जाचेंगे कि क्या सही है गलत है और उसमे भारत के सम्विधान और भारत के कानून की जगर नहीं होगी तो यह तो नहीं चलेगा आप यहाँ पर हैं तो आईए आपके काम का सम्मान है आप जो अच्छा काम कर रहे हैं उसका सम्मान है आप व्यापार करिए एफड़ाई लाएए पैसे लाइए लेकिन भारत के कानून और भारत के सम्मिधान का समान करना पड़ेगा